हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करते हैं आप सब अपने घर में ठीक होंगे। जैसा कि लास्ट टाइम वीडियो में हमने बताया था कि जिसका पढ़ाई में मन नहीं लगता वो किस तरीके से अपनी तैयारी शुरू करें, ये जो कि कुछ टिप्स हैं जो कि हम आपको बता रहे हैं। उसके बाद आपका पढ़ाई में मन लगना शुरू हो जाएगा। सबसे फर्स्ट ट्रिक, जैसे दोस्तों, how to concentrate on your studies, tricks number one, goal. इसका मतलब दोस्तों टारगेट। सबसे पहला पहला ये है दोस्तों कि आपका गोल आपको देखना है कि आपको क्या करना है। लाइक आपको आपका टारगेट बनाना है कि आपको यूपीएससी में जाना है, आपको एनडीए में जाना है, आपको सीडीएस में जाना है, आपको नीट करना है क्लियर, आपको एसएससी करना है, आपको टीचिंग फील्ड में जाना है, आपको आर्मी ज्वाइन करनी है, आपको पुलिस में जाना है, या एक्सेट्रा। आपको करना क्या है, आपको करना क्या है दोस्तों, कुल मिला के ये है आपको सबसे फर्स्ट अपना गोल सेट करना है। अब नंबर टू दोस्तों, नंबर टू, फर्स्ट आपने गोल सेट कर लिया, उसके बाद आपने स्टार्ट करनी है अपनी पढ़ाई। तो वो जो पढ़ाई स्टार्ट करनी है वो आप, आपको एक, एक प्लेस जो कि साइलेंस, साइलेंस प्लेस, आपको अपने घर में वो जगह देखनी है जहाँ शोर शराबा कम हो, वहाँ आपको स्टार्टअप करनी है अपनी पढ़ाई, शुरुआत करें स्टार्टअप। आपको शुरुआत करनी है जहाँ शोर ना हो, कि आप पढ़ाई शुरू करें और वहीं पे बच्चे खेल रहे हैं या घर में आवाज़ें आ रही हैं इधर उधर से, ताकि ये इसलिए साइलेंस प्लेस चा, चाहता है दोस्तों कि आपका कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन बना रहे आपका दोस्तों अपनी पढ़ाई के ऊपर। जो आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं किसी भी चीज़ का, उसके लिए आपको एक ऐसी जगह बैठ के पढ़ाई करनी है जहाँ शोर ना हो, ताकि आपका माइंड जल्दी कैच करे उस चीज़ को कि पढ़ाई करने में दिक्कत ना हो और आपका पढ़ाई में मन लगे। Number three point, point number three, जो आपको आसान लगे, जो आपको सब्जेक्ट आसान लगे, यानी कि जिस सब्जेक्ट में आपकी रुचि ज़्यादा हो, रुचि लाइक किसी को हिस्ट्री पसंद है, किसी को इंग्लिश पसंद है, किसी को मैथ्स पसंद है। तो दोस्तों आपको जो भी पहले पसंद है आप वो पढ़ सकते हैं ताकि आपका पढ़ाई में मन लगे। उसके बाद आप दूसरे सब्जेक्ट उठा सकते हैं। ये सिर्फ video how to concentrate on your studies, on your study, आपका पढ़ाई में मन कैसे लगे। तो तीसरा पॉइंट आप ये करके करें कि कौन सा सब्जेक्ट आप पढ़ें जो सबसे आपको आसान लगे, वो सब्जेक्ट पढ़ें जिसमें आपकी रुचि हो। Four point, point number four, break the topic. आपका कोई भी सब्जेक्ट हो उसका एक छोटा छोटा टॉपिक बनाइए, लाइक टेन मिनट्स, कम से कम दस मिनट का हो वो टॉपिक या फिर पंद्रह मिनट का हो। उसके बाद आप ब्रेक ले लीजिए, उसके then you take a break, a break. उसके बाद आप ब्रेक लीजिए, फिर आप स्टार्ट कर लीजिए। दस से पंद्रह मिनट का एक टॉपिक लीजिए और उसे पढ़िए ध्यान से, एक साइलेंस प्लेस में बैठ के, ताकि आपके दिमाग पूरा पूरा दिमाग आपका उस टॉपिक पे ही रहे। फिर आप नंबर पाँच पॉइंट, ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों, इसके बिना बच्चों की पढ़ाई हो नहीं पा रही। आज की डेट में सबसे नेग्लिजेंसी इन्हीं चीज़ों की चल रही है। Avoid, avoid all social media, avoid all social media. जैसे दोस्तों आपका आजकल ज़्यादातर यही चल रहे हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप। दोस्तों इनको अवॉइड कीजिए। हम ये नहीं कहते ये गलत चीज़ है या ठीक है, ठीक है अपनी जगह इनके भी काम है, पर पढ़ाई के दौरान इनको अवॉइड कीजिए। बाकी लाइफ में ये भी चीज़ें करनी ज़रूरी हैं, बट हम तो यही सलाह देते हैं कि इनको पढ़ाई के दौरान जिस टाइम आपने अपना गोल सेट कर लिया, यूपीएससी लाइक एनडीए, एसएससी, आपको इनसे थोड़ी दूरी बनाकर रखनी पड़ेगी। इनके साथ साथ और काफ़ी चैनल्स जो भी सोशल मीडिया होते हैं एक्सेट्रा लिख दिया है हमें, इतना इनका वो है नहीं। बाकी आपका गोल अचीव हो जाए उसके बाद आप इनको फॉलो करिए, आगे बढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है। नंबर सिक्स पॉइंट, ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसको बोलते हैं हम कॉन्फिडेंस।
कॉन्फिडेंस, ये कॉन्फिडेंस आपको अपने अंदर लेकर आना होगा। कॉन्फिडेंस आपको अपने अंदर लेकर आना होगा। दोस्तों, कॉन्फिडेंस तो आपको अपने अंदर लेकर आना होगा कि यस मैं ये चीज़ कर सकता हूँ, yes you can I can, आप कर सकते हो तो मैं भी कर सकता हूँ। ये आपके अंदर होना चाहिए, ये आपके अंदर दोस्तों होना चाहिए। इससे दोस्तों आपका पढ़ाई में मन लग जाएगा। ये छः सात पॉइंट जो भी हैं, जैसा कि गोल, साइलेंस प्लेस में बैठ के आप पढ़ें, आसान सब्जेक्ट आप पढ़ें जिससे कि आपकी रुचि उसमें आए, जिसमें आपकी रुचि हो, और टॉपिक को ब्रेक करके पढ़ें दस से पंद्रह मिनट। और दोस्तों सोशल मीडिया की ये थोड़ा अवॉइड कीजिए। जब आपका गोल अचीव हो जाए उसके बाद आप शुरू कीजिए। छठा पॉइंट, कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस ज़रूर होना चाहिए आपके अंदर कि हाँ मैं कर सकता हूँ। इससे दोस्तों आप अपना गोल अचीव कर सकते हो। You can achieve your goal. Thank you so much दोस्तों। ये वीडियो आपके लिए, मन आपका पढ़ाई में लगेगा इसलिए वीडियो बनाई गई है। जय हिंद दोस्तों।